तो अभी ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट हो रहे हैं और मेरा नाम देव है और आज हम बात करने वाले हैं क्या निफ्टी सत्ताईस हजार की तरफ बढ़ने वाला है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सुनहरी तो कुछ और है एंड यहाँ पर ये बात कही गई है कि बजट के बाद तीन हजार पॉइंट की तेजी आती है और एक फोरकास्ट किया गया है एक एडिटर जी की तरफ से जो कि यहाँ पर टीवी पर आपको देखने को मिल जाते हैं। मैं नाम नहीं लूंगा बट यहाँ पर उनका कहना है कि सत्ताईस हजार निफ्टी यहाँ पर अगले बजट से पहले यानी कि फरवरी 2025 से पहले सत्ताईस हजार निफ्टी आपको देखने को मिलेगा। बिकॉज बजट से लेकर बजट तक, बजट से लेकर बजट तक ऐसा तीन बार यहाँ पर हो चुका है और तीन बारी में हर बजट के बाद निफ्टी तीन हजार पॉइंट बढ़ता है, तीन हजार पॉइंट बढ़ता है। सो दैट है यहाँ पर सत्ताईस हजार, अभी चौबीस हजार है, चार सौ के अराउंड यहाँ पर निफ्टी चल रहा है और ऐसे में आपको तीन हजार पॉइंट की तेजी और देखने को मिल सकती है अगले बजट यानी कि फरवरी दो हज़ार पच्चीस तक। कितना बात सही है यहाँ पर ये जरा समझते हैं। तो अभी इस बात में कितना दम है जरा ये बात को समझते हैं, सुनकर ही सब कुछ नहीं हो जाता है, खुद भी देखना चाहिए। तो अभी आपके सामने फरवरी दो का यहाँ पर जो है ना आपके सामने कैंडल है और ये कैंडल एक्चुअल में ये कैंडल है और ओपनिंग जो प्राइस है वो इक्कीस हज़ार आठ सौ बारह का निफ्टी ओपन होता है दो फरवरी बजट के दिन को। अब वहां से अगर आप देखेंगे इंतरिम बजट था और यहां पर आपके सामने तेईस जुलाई 2024 फुल बजट का डे कल के दिन यानी कि यस्टरडे की हम बात कर रहे हैं, निफ्टी का लेवल चौबीस हज़ार पाँच सौ के अराउंड, ठीक है, पाँच सौ, पाँच सौ दस, पाँच सौ बीस होगा जो कुछ भी होगा। बट उसके एक दिन पहले या निफ्टी का अगर आप टॉप देखेंगे तो ये रहा टॉप और निफ्टी का जो प्राइस है, निफ्टी का जो टॉप का प्राइस है वो है चौबीस हज़ार आठ सौ चौवन रुपये अस्सी पैसे। चौबीस हज़ार आठ सौ चौवन का यहाँ पर निफ्टी का प्राइस देखने को मिल रहा है। यानी कि अगर आप देखेंगे तो डिफरेंस अगर आप देखोगे तो मोटा मोटा तीन हजार पॉइंट का डिफरेंस निकल कर आ गया है। बट यहाँ पर कहना है कि नेक्स्ट बजट तक जो है वो तीन हज़ार पॉइंट की तेजी होगी। बट मैं आपको बता दूं कि इस साल का जो बजट है वो दो बार हुआ है बिकॉज ऑफ इलेक्शन और नई गवर्नमेंट आकर फुल बजट यहाँ पर देती है, तो करंट गवर्नमेंट ही यहाँ पर जो है ना वापस लौट कर आई है। तो एक बात यहाँ पर मैं बताऊं, चाहे आप तीन बार बजट करवा दो या चार बज, बार बजट करवा दो एक साल में, तो उसका कोई मतलब नहीं है कि यहाँ पर ना तीन हज़ार पॉइंट दो दो महीने में चलना है या तीन तीन महीने में चलना है। क्या उस बात का कोई यहाँ पर रीज़न है? ऑलरेडी जो तीन हज़ार पॉइंट की तेजी होनी थी वो ऑलरेडी हो चुकी है, वो भी पाँच महीने के अंदर अंदर, छठवां महीना तो लगा ही नहीं, ठीक है। तो ये तीन हज़ार पॉइंट की जो तेजी है वो ऑलरेडी हो चुकी है जो बजट की है। यहाँ पर इस बजट में कोई ऐसा खास नहीं निकल के आया जो इस बजट में ना हो, जो इंतरिम बजट में था वही फुल बजट में भी निकल के आया। कोई भी अलग चीज़ें निकल के आई हो तो बताइएगा, राइट। मार्केट के लिए खासकर निकल के आई वो सिर्फ और सिर्फ टैक्सेशन को छोड़कर। टैक्सेशन बैड है यहाँ पर मार्केट के लिए, बट इतना बैड नहीं है। दैट्स वाई कल के दिन मार्केट थोड़ा सा रिकवर हुआ। और वैसे भी इवेंट लास्ट ट्रिगर था तो इतना बड़ा यहाँ पर जो है ना प्ले ग्राउंड तो होना ही था, इस बात को समझिए। सो ऑलरेडी यहाँ पर जो है ना बजट का जो तेजी होना था वो हो चुका है तीन हज़ार पॉइंट का।
और कुछ होना भी चाहिए भाई, ग्रोथ ग्रोथ की बात करिए ज़्यादा बेहतर है। अभी यहाँ पर जो है ना सिर्फ और सिर्फ रिटेल को जो है वो लॉलीपॉप दिया जा रहा है मार्केट के अंदर कि कैसे भी करके रुक जाओ, और वो खुद के लिए है या निवेशकों के लिए, बड़े निवेशकों की मैं बात कर रहा हूँ, छोटे निवेशक को कोई नहीं सोचता। देखिए मैं रियल बताता हूँ कि छोटे निवेशक का कोई कहने सोचने वाला है नहीं, ये फैक्ट है। खुद का यहाँ पर स्टडी करो ज़्यादा बेहतर है, इस बात को समझिए। और ग्रोथ ऐसी आ नहीं रही है मार्केट में, चाहे आप बैंकिंग में चले जाइए या किधर भी चले जाइए, हर जगह सुस्ती पड़ी हुई है, ठीक है ना। नेगेटिव नहीं है बट हाईली पॉजिटिव भी आप नहीं है। तो इस बात को समझिए कि ना बैंकिंग साथ दे रहा है, ना यहाँ पर रिलायंस के नंबर अच्छे निकल के आए हैं, तो बिग नंबर्स जो हैं वो बिल्कुल इनलाइन निकल के आए हैं। दैट्स वाई यहाँ पर जो टॉप है ना, अब उससे आप 3000 पॉइंट की जो बात कर रहे हैं वो 3000 पॉइंट का एक वैलिड रीजन समझ में नहीं आता। एंड ऑफकोर्स अब तो यहाँ पर जो है ना एस टी सी जी और बढ़ गया है, तो मैं आपको बताऊँ हाँ 20% हो गया है, बट ठीक है फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि शॉर्ट टर्म का है। अगर छः महीने में कोई 4-5 लाख रुपए कमा रहा है और उस, अगर उसका यहाँ पर जो है ना 20% जाता है तब भी थोड़ा सा दर्द होगा, बट है कोई दिक्कत की बात नहीं। 4 लाख अपनी जेब में आ रहा है, 6 महीने में आ रहा है, सैलरी नहीं होती है, साल साल की सैलरी होती है बहुत सारे लोग 4-4 लाख रुपए, ठीक है ना, 6 महीने में आप कमा रहे हैं, फिर अदर भी कमा रहे होंगे कहीं ना कहीं, तो एक अच्छा खासा एक बन जाता है। बट मैं आपको बता दूं कि मार्केट ऑलरेडी एक बबल में चल रहा है। आपका जो C P S E index है वो भी बबल में चल रहा है, ठीक है ना। अभी ओ एफ एस आने दीजिए, समझ में आ जाएगा। इवन मैं आपको बताऊं क्वार्टरली नंबर्स आ रहे हैं अभी आपके जो है ना यहाँ पर पी एस यूज़ के क्वार्टरली नंबर्स नहीं आए। क्वार्टरली नंबर्स आने दीजिए, ग्रोथ जब सामने आएगी निकल कर तब सबका ध्यान जाएगा। अभी क्या है, ये तो साइकिल था कि इंटरिम बजट से लेकर इलेक्शन और इलेक्शन से लेकर फुल बजट तक ये तेजी होनी है। पहले यहाँ पर जो है ना प्ले करेंगे, ऊपर ले जाएंगे, फिर यहाँ पर एक करेक्शन आएगा, फिर यहाँ पर जो है ना इलेक्शन के टाइम ऊपर ले जाएंगे, फिर एक करेक्शन आएगा, फिर यहाँ पर जो है ना फुल बजट तक ऊपर ले जाएंगे, फिर यहाँ से डीप करेक्शन आना है, और वो करेक्शन आएगा वो ग्रोथ की बात पर, और फिर एक ही बात रखी जाएगी हर जगह कि बॉस ग्रोथ ऐसी नहीं आ रही है, स्टॉक ऊपर टिक नहीं पा रहे, और बस उतनी ही बात में सब कुछ यहाँ पर निपट जाएगा। ये है फैक्ट, यही फैक्ट है। सो दैट रिटेल निवेशक का यहाँ पर जो है ना सोचना जरूरी है। यहाँ पर बस चले तो आपका सोचना भी बंद करवा दें, इस बात को आप समझिए। एंड ऐसा नहीं है कि मैं कोई शॉर्ट वॉर्ट हूँ मार्केट में, मेरे इतना दम नहीं है कि मैं शॉर्ट चला जाऊँ, ठीक है, फ्यूचर लेने तक की दम नहीं है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ऑलरेडी जो बजट की बात कर रहे हैं, ये फुल बजट भी उसी बजट में जुड़ता है, और वो 3000 पॉइंट का आपका तेजी हो चुकी है बॉस।
तो कोई वैलिड रीजन नहीं है सत्ताईस हज़ार का। मतलब कुछ भी आकर यहाँ पर जो है ना बीस साल में पाँच लाख nifty करना है, अब कौन नहीं चाहता पाँच क्या पचास लाख हो जाए, बट उसका कोई वैलिड रीजन है, उसका लॉजिक होना चाहिए, ठीक है। बट अभी जो मार्केट जो चल रहा है ना वो सब जानते हैं कि लिक्विडिटी बेसिस पर चल रहा है मार्केट, एंड म्यूचुअल फंड तक यहाँ पर जो है ना आप सुनते रहे कुछ लोगों की बात, तो म्यूचुअल फंड तक यहाँ पर जो है ना कैश में बैठे हैं, सिर्फ रिटेल निवेशक जो है वो यहाँ पर दीवाना है थोड़ा सा, तो उसको समझ नहीं आ रही चीज़ है, ठीक है, तो वो कंट्रोल नहीं कर पाएगा उस फॉल को, जब आएगा ना वो फॉल तो वो कंट्रोल नहीं कर पाएगा, धीरे धीरे आएगा, वो सोचने समझने की शक्ति तक नहीं आ पाएगी उसके अंदर। तो ये बात है, इस बात को समझो। और यहाँ पर ना एक ना नूबड़ा इन्वेस्टर की तरह नहीं, माइकल वरी की तरह सोचिए, ठीक है ना, माइकल वरी की तरह थोड़ा सा सोचा करो, थोड़ी अपनी स्टडी करो, कुछ अपने पॉइंट्स निकाल के लाओ और देखो कि मार्केट में तुम्हारे पॉइंट क्या बोल रहे हैं उस हिसाब से। इवन आईटी के अंदर बबल है, आप देखेंगे तो टीसीएस का प्राइस टू बुक वैल्यू देख लेना, पंद्रह सोलह के अराउंड चल रहा है, फिफ्टीन टू सिक्सटीन टाइम अपने बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड कर रहा है, समझ रहे हैं ना। ग्रोथ जब पूछोगे जाके ना कि बताओ भाई क्या क्वार्टर द क्वार्टर क्या ग्रोथ लेकर आ रहे हो, तो वो बता नहीं पाएंगे, कहीं एक्सपेंसेस को लो कर कर, कहीं इधर को लो कर कर, कहीं उधर को लो कर कर, यहाँ पर जो है ना जो एक बन रहा है ना चीज़ें, वो सबको समझ में आ रही है, बट ऐसा नहीं है कि सब कुछ हावी हो जाए, ठीक है। सामने बोलने वाले बड़े लोग हैं, बट यहाँ पर जो है ना छोटा निवेशक सिर्फ देख सकता है, वो उस पर एक्शन ले सकता है, तो वही सारी चीज़ें। बट आईटी बबल में है, सीपीएसई इंडेक्स आपका बबल में है, ये सारी चीज़ें बबल में है। मेरे हिसाब से स्ट्रेटजी आप लाओ और अगर अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है तो फुल यहाँ पर जो है ना प्रॉफिट बुक करने की कोशिश मत करिए। सौ में सौ परसेंट आपका है भैया, चालीस परसेंट आप अपना जो है प्रॉफिट बुक करिए, पैसा बुक करके अपने कैश जो है वो अपने हैंड रखिए। चालीस परसेंट अपना कैश अपने पास रखो, ज़्यादा बेहतर है। साठ परसेंट रिमेनिंग है, अगर यहाँ से ना चौबीस का छत्तीस भी हो जाएगा, छत्तीस हज़ार nifty, तो बॉस यहाँ पर जो है आपका साठ परसेंट अभी भी रिमेनिंग मार्केट के अंदर है, पूरा पैसा नहीं निकालो, लेकिन कुछ अपना पैसा जेब में रखो, इससे बढ़िया बात और नहीं हो सकती है। कुछ रखोगे तो दम रहेगी अंदर कुछ करने की, अदरवाइज एक बार फंस गए तो वो एक फंसा फंसा महसूस होएगा। तो ये बात यहाँ पर जो है ना क्लियर है कि कुछ बुक करना तो ज़रूरी है, कुछ कैश हैंड में रखना ज़रूरी है। सो उम्मीद है, है लॉजिक यहाँ पर नहीं है, साफ सीधी सी बात, दिख नहीं रहा है। सत्ताईस हज़ार का कोई लॉजिक हो जाए तो और भी अच्छी बात है, बट यहाँ पर जो है ना तीन हज़ार पॉइंट की जो तेज़ी है वो हो चुकी है, और इंतरिम बजट और ये फुल बजट दोनों सेम है, और बजट में कुछ खास नहीं आया, जो इंतरिम में था वही इस बजट में था, और क्या खास लेकर आएंगे, सेम बजट थे भैया। तो वो सारी चीज़ है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। देखते हैं सत्ताईस हज़ार हिट कर रहा है या नहीं कर रहा है, बहुत ज़्यादा दूर की बात नहीं। तो अब दीजिए जाए, बड़ी देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।